इतनी कथा सुनकर नारद जी पूछने लगे कि हे ब्राह्मण, आप मुझे उत्तम देवता का पूजन बताइए। तब ब्रह्मा जी कहने लगे कि हे पुत्र, गण की नदी के उत्तर की ओर गिरिजा के दक्षिण में चालीस कोस की पृथ्वी महाक्षत्रे कहलाती है। वह पर ही शालिग्राम तथा गोमती चक्र होते हैं, जिनका चरणामृत लेने से मनुष्य मुक्ति को प्राप्त हो जाता है। जिस गोमती में एक चक्र हो उसको सुदर्शन, जिसमें दो चक्र हो वह नारायण, जिसमें तीन चक्र हो उसको अच्युत, चार वाले को जनार्दन, पाँच वाले को वासुदेव, छह वाले को प्रधुम्न, सात वाले को संकर्षण, आठ वाले को नलकूबर, नव वाले को नवव्यूह और दस वाले को दशावतार कहते हैं। इनके दर्शन मात्र से मनुष्य मुक्त हो जाता है। जो मनुष्य भगवान का पूजन करता है वह अवश्यमेव जीवन मुक्त हो जाता है और जो भगवान को वीणा, वंशी और गान सुनाता है वह भगवान की ही प्राप्त हो जाता है। जो भगवान के आगे मृदंग बजाता है वह भगवान अत्यंत प्रिय होता है। जो भगवान के आगे धूप जलाता है वह कभी नरकगामी नहीं होता। पूजन जो श्रद्धा से किया गया हो वही पूर्ण होता है।